13.1.3 न्यायपालिका। न्यायपालिका का प्रमुख कार्य नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करना, यह देखना कि विधायिका द्वारा कोई कानून संविधान के विरुद्ध तो नहीं बनाया गया है और कार्यपालिका द्वारा किए जाने वाले कार्य की कानूनी वैधता की जाँच करना भी है। हमारे संविधान में एक विस्तृत और स्तरीकृत न्यायालय व्यवस्था का प्रावधान है। जिले स्तर से लेकर पूरे देश के स्तर तक न्यायालय स्थापित है। हर राज्य में एक उच्च न्यायालय होता है। देश में सर्वोच्च न्यायालय है, जो भारतीय न्याय व्यवस्था का शिखर है। हर समाज में व्यक्तियों के बीच, समूहों के बीच और व्यक्ति तथा सरकार के बीच विवाद उठते हैं। इन सभी विवादों को कानून के शासन के सिद्धांत के आधार पर एक स्वतंत्र संस्था द्वारा हल किया जाना जरूरी है। कानून के शासन का भाव यह है कि धनी और गरीब, स्त्री और पुरुष तथा अगड़े और पिछड़े सभी लोगों पर एक समान कानून लागू हो। न्यायपालिका की प्रमुख भूमिका यह है कि वह कानून के शासन की रक्षा और कानून की सर्वोच्चता को सुनिश्चित करे। न्यायपालिका व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा करती है, विवादों को कानून के अनुसार हल करती है और यह सुनिश्चित करती है कि लोकतंत्र की जगह किसी एक व्यक्ति या समूह की तानाशाही न ले ले। इसके लिए जरूरी है कि न्यायपालिका किसी भी राजनैतिक दबाव से मुक्त हो। यह न्यायाधीशों की नियुक्ति, कार्यकाल आदि से संबंधित प्रावधानों में देखा जा सकता है। न्यायाधीशों की नियुक्ति। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुरूप उच्चतम व उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को नियुक्त करता है। पिछले कई दशकों से यह परंपरा बनी है कि मुख्य न्यायाधीश की सलाह के अनुरूप ही राष्ट्रपति न्यायाधीशों की नियुक्ति करे। मुख्य न्यायाधीश की राय केवल उसकी व्यक्तिगत राय न हो और वह सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों के विचारों को भी प्रतिबिंबित करे। इसके लिए कॉलेजियम की व्यवस्था की गई है। इसके अनुसार सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश अन्य चार वरिष्ठतम न्यायाधीशों की सलाह से कुछ नाम प्रस्तावित करेगा और इसी नाम में से राष्ट्रपति नियुक्त करेगा। वर्तमान में इस व्यवस्था के गुण दोषों की विवेचना की जा रही है और इसमें सुधार लाने के प्रयास चल रहे हैं। न्यायाधीशों का कार्यकाल निश्चित होता है। वे सेवानिवृत्त होने तक पद पर बने रहते हैं। केवल अपवाद स्वरूप विशेष स्थितियों में ही न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है। न उनकी नियुक्ति में, न ही उनके वेतन निर्धारण में विधायिका की कोई भूमिका है।
इस कारण न्यायाधीश दलगत राजनीति व अन्य दबावों से मुक्त होकर अपना काम कर सकते हैं। भारत में न्यायपालिका की संरचना पिरामिड की तरह है, जिसमें सबसे ऊपर सर्वोच्च न्यायालय, फिर उच्च न्यायालय तथा सबसे नीचे जिला और अधीनस्थ न्यायालय है। आरेख 13.4 देखें। नीचे के न्यायालय अपने ऊपर के न्यायालयों की देखरेख में काम करते हैं। आरेख 13.4 भारत में न्यायालय व्यवस्था। भारत का सर्वोच्च न्यायालय। इसके फैसले सभी अदालतों को मान्य होते हैं। यह उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का तबादला कर सकता है। यह किसी अदालत का मुकदमा अपने पास मंगवा सकता है। यह किसी एक उच्च न्यायालय में चल रहे मुकदमे को दूसरे उच्च न्यायालय में भिजवा सकता है। उच्च न्यायालय निचली अदालतों के फैसले पर की गई अपील की सुनवाई कर सकता है। मौलिक अधिकारों को बहाल करने के लिए रिट जारी कर सकता है। राज्य के क्षेत्राधिकार में आने वाले मुकदमों का निपटारा कर सकता है। जिला अदालत जिले में दायर मुकदमों की सुनवाई करती है। निचली अदालतों के फैसले पर की गई अपील की सुनवाई करती है। गंभीर किस्म के आपराधिक मामलों पर फैसला देती है। अधीनस्थ अदालत फौजदारी और दीवानी के मुकदमों पर विचार करती है। भारत का सर्वोच्च न्यायालय। हमारे संविधान में सर्वोच्च न्यायालय का विशेष स्थान है। आरेख 13.4 में आप देख सकते हैं कि वह न्यायपालिका की सर्वोच्च संस्था होने के नाते किसी भी न्यायालय को निर्देश दे सकता है और उनके निर्णयों को पलट सकता है। उसके निर्णयों का दर्जा कानून के समकक्ष होता है। सर्वोच्च न्यायालय के कुछ प्रमुख काम इस प्रकार हैं। पहला, दीवानी, फौजदारी तथा संवैधानिक सवालों से जुड़े अधीनस्थ न्यायालयों के मुकदमों की अपील पर सुनवाई करना। दूसरा, संघ और राज्यों के बीच तथा विभिन्न राज्यों के आपसी विवादों का निपटारा करना। तीसरा, जनहित के मामलों तथा कानून के मसले पर राष्ट्रपति को सलाह देना। चौथा, व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए याचिका सुनकर आदेश जारी करना। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि नागरिकों के लोकतांत्रिक अधिकारों की रक्षा करने में, कानून की सर्वोच्चता बनाए रखने में तथा राज्य के क्रियाकलापों को संविधान के मर्यादाओं के अंदर बनाए रखने में संपूर्ण न्यायतंत्र और विशेषकर सर्वोच्च न्यायालय की अति महत्वपूर्ण भूमिका है।
निर्वाचन आयोग। हमारी लोकतांत्रिक प्रणाली में निर्वाचन या चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है। सांसदों व विधायकों के अलावा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन किया जाता है। इनके निर्वाचन की व्यवस्था निर्वाचन आयोग करता है, जिसका प्रावधान संविधान में किया गया है। निर्वाचन आयोग में मुख्य निर्वाचन आयुक्त सहित तीन सदस्य होते हैं। इनकी नियुक्ति प्रधानमंत्री की अनुशंसा पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। निर्वाचन आयोग निष्पक्ष चुनाव कराए, इसके लिए उसे विशेष अधिकार दिए गए हैं। प्रत्येक राज्य का भी एक निर्वाचन आयोग होता है। राज्य निर्वाचन आयोग पंचायतों और नगर पालिका आदि की स्थानीय स्वशासी संस्थाओं का निर्वाचन करवाता है। उदाहरण के लिए पंचायती राज चुनाव। 13.2 संविधान और सामाजिक बदलाव के अवसर। भारतीय संविधान के विशेषज्ञ ग्रानविल ऑस्टिन का कहना है कि भारतीय संविधान में तीन प्रमुख तत्व हैं जो आपस में सहजता के साथ गुथे हुए हैं। ये हैं राष्ट्रीय एकता, लोकतंत्र और सामाजिक परिवर्तन। भारत में राष्ट्रीय एकता की कल्पना लोकतंत्र व सामाजिक परिवर्तन के बगैर नहीं की जा सकती है। इसी प्रकार सामाजिक परिवर्तन एकता व लोकतंत्र के बिना नहीं हो सकता है। संविधान को संविधान सभा में प्रस्तुत करते हुए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इस संविधान के समक्ष दो खतरों की ओर इशारा किया। पहला, सामाजिक असमानता और दूसरा, जातिवाद के कारण समाज में भाईचारे का अभाव। भारतीय समाज स्तरीकृत और असमानता के सिद्धांतों पर आधारित है, जहां कुछ लोगों के पास असीम धन है और अधिकांश अत्यंत गरीबी में रहते हैं। 26 जनवरी 1950 को हम विरोधाभासों से भरे जीवन में प्रवेश करने जा रहे हैं। राजनीति के मामले में हमारे यहाँ समानता होगी, पर आर्थिक और सामाजिक जीवन असमानताओं से भरा होगा। हम अपने सामाजिक और आर्थिक जीवन में कब तक समानता को नकारते रहेंगे? अगर यह नकारना ज़्यादा लंबे समय तक चला तो हम अपने राजनैतिक लोकतंत्र को ही संकट में डालेंगे। हमें इस विरोधाभास को जल्द से जल्द समाप्त करना होगा, वरना जो लोग इस असमानता से त्रस्त हैं, वे इस राजनैतिक लोकतंत्र का ढांचा, जिसे इस सभा ने इतनी मेहनत से बनाया है, को ध्वस्त कर देंगे।
भारत अभी एक राष्ट्र नहीं है। जो लोग हजारों जातियों में बटे हैं, वे एक राष्ट्र कैसे हो सकते हैं? जातियाँ राष्ट्र विरोधी हैं, क्योंकि वे विभिन्न जातियों के बीच आपसी ईर्ष्या और द्वेष पैदा करती हैं। अगर हमें वास्तव में एक राष्ट्र बनाना है तो इस समस्या से निपटना होगा। संविधान सभा कार्य विवरण 24 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। डॉक्टर अंबेडकर का कहना था कि जब तक हम समाज में स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे को स्थापित नहीं करेंगे, तब तक राजनैतिक लोकतंत्र अस्थिर बना रहेगा। हमारे संविधान निर्माता इस बात से सहमत थे कि संवैधानिक तरीके से समाज में मूलभूत परिवर्तन लाना है और संविधान ऐसा बने जो इस बदलाव को संभव बनाए और उसकी दिशा निर्धारित करे। इस बात को लेकर भी सहमति थी कि अगर इस संविधान का कोई प्रावधान सामाजिक बदलाव के आड़े आता है तो संविधान में उचित प्रक्रिया से संशोधन किया जाए। अमेरिका जैसे देशों के संविधान व्यक्तिगत स्वतंत्रता और लोकतंत्र को मजबूत करने पर जोर देते हैं। इसके विपरीत सोवियत रूस या चीन जैसे कुछ और देशों के संविधान सामाजिक परिवर्तन लाने के लिए राज्य को मजबूत करने पर जोर देते हैं। भारतीय संविधान निर्माताओं का प्रयास था कि भारत में लोकतंत्र और व्यक्तियों के निजी अधिकारों को सुदृढ़ करते हुए राज्य को सामाजिक परिवर्तन लाने के लिए पर्याप्त रूप से सशक्त बनाएँ। संविधान निर्माताओं की कल्पना में भारतीय राज्य केवल कानून व्यवस्था बनाए रखने का काम नहीं करेगा, मगर सदियों से चले आ रहे भेदभाव व असमानताओं को मिटाने तथा 200 वर्ष की औपनिवेशी शासन से पिछड़ी अर्थव्यवस्था को सुधारने का जिम्मा उठाएगा। इस उद्देश्य को सुनिश्चित करने के लिए संविधान में मौलिक अधिकार की विस्तृत सूची अंकित है और साथ ही उसमें एक अनूठा अध्याय जोड़ा गया है, जिसे राज्य के मार्गदर्शक तत्व कहते हैं। संविधान के अनुच्छेद सैंतीस में कहा गया है कि ये तत्व देश के शासन में मूलभूत है और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा। इन तत्वों में से कुछ प्रमुख तत्व निम्नलिखित हैं। राज्य लोक कल्याण के लिए व्यवस्था बनाएगा। सभी क्षेत्रों में सामाजिक न्याय सुनिश्चित करने तथा अवसरों की असमानता समाप्त करने का प्रयास करेगा। महिलाओं व पुरुषों के बीच समानता लाना।
समाज के भौतिक और उत्पादक संसाधनों का न्याय संगत बंटवारा, कारखानों में उचित काम के हालात और वेतन, बच्चों के हितों की रक्षा तथा सबके लिए चौदह साल की आयु तक निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था, अनुसूचित जाति, जनजाति व अन्य दुर्बल वर्गों के शैक्षणिक और आर्थिक हितों की अभिवृद्धि आदि। अध्याय तेरह, संविधान, शासन व्यवस्था और सामाजिक सरोकार। भारतीय संविधान के निर्माण की प्रक्रिया और संविधान निर्माण के ऐतिहासिक संदर्भ के बारे में पढ़ा। साथ ही संविधान सभा में हुए वाद विवाद और भारतीय संविधान की उद्देशिका में दिए गए मूल्य व आदर्शों को समझने की कोशिश की। इस अध्याय में हम संविधान के अंतर्गत राजनैतिक संस्थाओं की संरचना, संविधान से होने वाले सामाजिक बदलाव के अवसर तथा संविधान के विकसित होते हुए स्वरूप का अध्ययन करेंगे। 13.1 संविधान में राजनैतिक संस्थाओं की संरचना। शक्ति का विकेंद्रीकरण। जब सत्ता का केंद्रीकरण होता है तो वह आम लोगों की पहुँच से दूर हो जाता है और उनकी ज़रूरतों व आकांक्षाओं को प्राथमिकता नहीं मिल पाती है। वास्तव में लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए जरूरी है कि सत्ता का विकेंद्रीकरण हो और मोहल्ला, ग्राम, शहर, जनपद, जिला और राज्य स्तर पर लोगों द्वारा चुने गए ढांचे और उनके पास निर्णय लेने के अधिकार हों। गांधी जी के स्वराज की कल्पना में अधिकतम अधिकार ग्राम पंचायतों को दिया जाना था। स्वतंत्र भारत का संविधान बनाते समय यह विवाद का मुद्दा बना रहा कि क्या भारत में प्रांतों के पास सारी प्रमुख शक्तियाँ हों और केंद्र के पास केवल रक्षा, विदेश नीति जैसे विषय हों। यह निर्णय लिया गया कि देश की एकता को सुदृढ़ करने के लिए तथा उसमें सामाजिक बदलाव लाने के लिए भारत में एक शक्तिशाली केंद्रीय शासन की जरूरत है। साथ ही साथ यह भी तय किया गया कि प्रांतों के स्तर पर भी कई विषयों पर निर्णय लेने के अधिकार हों। दरअसल भारत को प्रांतों का समावेश या संघ माना गया। अतः देश में दो स्तर पर सत्ता का वितरण हुआ, संघीय या केंद्र स्तर पर तथा प्रांतीय स्तर पर। दोनों स्तर पर चुने गए प्रतिनिधियों को निर्णय का अधिकार दिया गया। उन्नीस में तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायतों के तीसरे स्तर तक सत्ता का विकेंद्रीकरण किया गया। शक्ति विभाजन। राज्य या शासन के पास जो शक्तियां हैं वे तीन प्रकार की होती हैं: कानून बनाने, उसे लागू करने तथा उसके अनुसार न्याय करने की। किंतु ये तीनों शक्तियां एक ही संस्था या व्यक्ति में केंद्रित हो जाएं तो वह निरंकुश शासक हो सकता है।
शक्ति विभाजन का अर्थ है इन शक्तियों को अलग करना और स्वतंत्र संस्थानों को सौंपने, जैसे कि आपने पिछली कक्षा में पढ़ा होगा। लोकतांत्रिक क्रांतियों का एक मुख्य उद्देश्य शक्ति विभाजन था। इस प्रकार आधुनिक सरकार के तीन अंग हैं। विधायिका, जो कानून व नीतियां बनाती है, कार्यपालिका, जो उन्हें क्रियान्वित करती है, तथा न्यायपालिका, जो उनके अनुसार न्याय करती है। शक्ति पृथक्करण। शक्ति विभाजन सिद्धांत के अनुसार कार्यपालिका, विधायिका तथा न्यायपालिका में से प्रत्येक अपने कार्यक्षेत्र में स्वतंत्र है तथा उसे किसी अन्य पर नियंत्रण की शक्ति प्राप्त नहीं होती, लेकिन वास्तव में यह संभव नहीं होता क्योंकि तीनों के काम एक दूसरे पर निर्भर हैं और उन्हें मिलकर चलना होता है। भारत में सीमित शक्ति पृथक्करण सिद्धांत को अपनाया गया है। यहाँ संसदीय लोकतंत्र है, जहाँ न्यायपालिका की स्वतंत्रता तो पूर्ण है, पर विधायिका और कार्यपालिका एक दूसरे पर निर्भर है। इस प्रणाली में कार्यपालिका मंत्रिपरिषद, विधायिका संसद का ही अंग होती है। मंत्रिपरिषद के सदस्य संसद के भी सदस्य होते हैं और उसके प्रति जवाबदेह हैं। दूसरी ओर कार्यपालिका, जिसका अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है, संसद के सत्रों को बुलाती है और अन्य तरीकों से भी विधायिका के कार्यक्षेत्र में हस्तक्षेप कर सकती है। यानी कार्यपालिका और विधायिका दोनों एक दूसरे के साथ गुथे हुए हैं। 13.1.1 संघीय विधायिका, संसद। हमारी संघीय विधायिका को संसद नाम दिया गया है, जो राष्ट्रपति और दो सदनों, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनती है। भारतीय संविधान की विशेषता यह है कि कार्यपालिका यानी मंत्रिमंडल संसद का ही हिस्सा है और संसद के प्रति जवाबदेह उत्तरदायी है। संसद देश की राजनैतिक व्यवस्था की नींव है, जिसमें जनता की संप्रभुता का समावेश एवं सार है। संसद राष्ट्र की आवाज़ है। संसद में समाज के सभी वर्गों और देश के सभी क्षेत्रों का समुचित प्रतिनिधित्व होता है। इस व्यवस्था में अनुसूचित जाति और जनजाति के प्रतिनिधित्व को सुनिश्चित करने के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है, लेकिन यह पाया गया है कि संसद में महिलाओं का प्रतिनिधित्व अपेक्षा से बहुत कम है। इस कारण कई वर्षों से एक संविधान संशोधन विचाराधीन है, जिसके अनुसार संसद में महिलाओं को कम से कम 33 प्रतिशत आरक्षण मिले।
सांसद सीधे या अप्रत्यक्ष तौर पर जनता द्वारा चुने जाते हैं और जनप्रतिनिधि जनता से संबंधित समस्याओं और शिकायतों को संसद में व्यक्त करते हैं। संसद में नीतिगत मुद्दों तथा कानून से संबंधित प्रस्तावों और मंत्रिमंडल के प्रस्तावों को विचार विमर्श करके पारित किया जाता है। कार्यपालिका मंत्रिमंडल के कार्यकलापों पर बहस होती है और उसकी जवाबदेही को सुनिश्चित किया जाता है। इस प्रकार सरकार की निरंकुशता पर नियंत्रण रखने में संसद महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। सामाजिक बदलाव के लिए संविधान में संशोधन। संविधान बनाते समय यह स्पष्ट किया गया कि नागरिकों के मौलिक अधिकार असीम नहीं होंगे और राष्ट्र की व्यापक जरूरतों को ध्यान में रखते हुए राज्य मौलिक अधिकारों को नियंत्रित कर सकता है। लेकिन संविधान के बनते ही समाज के वे लोग जो सामाजिक बदलाव के विरुद्ध थे, उन्होंने न्यायालयों की शरण ली। कुछ लोगों को अनुसूचित जातियों के लिए किए गए विशेष कानूनों से तो अन्य को जमींदारी प्रथा उन्मूलन से परेशानी थी। इस परिस्थिति को देखते हुए संविधान में पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में ही बहुत तीखे विवादों के बीच किया गया। उस समय अनेक प्रांतों में शैक्षणिक संस्थानों में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई थी, जो एक दृष्टि से समता के अधिकार के विरुद्ध थे, मगर ऐसी जातियों के लिए अवसर की समानता उपलब्ध कराने के लिए आवश्यक थे। इसी कारण प्रथम संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकार वाले अध्याय के अनुच्छेदों में इस तरह के प्रावधान सम्मिलित किए गए। इस अनुच्छेद की कोई बात राज्य को सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े हुए नागरिकों के किन्हीं वर्गों की उन्नति के लिए या अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए कोई विशेष उपबंध करने से निवारित नहीं करेगी। उन्नीस सौ सैंतालीस से ही देश की सरकारों ने जमींदारी और बेगारी प्रथा उन्मूलन के लिए कानून बनाए और जमींदारों की जमीन को भूमिहीनों में बांटने की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी। किसान इसके लिए जबरदस्त दबाव डाल रहे थे और भारत के कई भागों में उनका सशस्त्र विद्रोह शुरू हो रहा था। अतः भूमि सुधार को और नहीं टाला जा सकता था, लेकिन बड़े भूस्वामी न्यायालयों में जाकर इन कानूनों पर रोक लगाने में सफल हुए।
अतः प्रथम संशोधन के द्वारा यह प्रावधान रखा गया कि जिन कानूनों को राष्ट्रपति द्वारा संविधान की नवी अनुसूची में रखा जाएगा, उन्हें किसी न्यायालय द्वारा खारिज नहीं किया जा सकेगा। उस समय के अधिकांश भूमि सुधार कानूनों को इसी अनुसूची में शामिल किया गया और न्यायालयों ने इन्हें स्वीकार किया। जमींदारी प्रथा तो समाप्त की गई, मगर बड़े भूस्वामियों से जमीन लेकर भूमिहीन कृषकों व मजदूरों को वितरित करने में लगातार कानूनी व प्रशासनिक अड़चनें बनी रहीं, जिसके चलते संविधान में कई और संशोधन किए गए। भूस्वामियों का दावा था कि संविधान के बुनियादी अधिकारों में संपत्ति का अधिकार स्पष्ट रूप से सम्मिलित है, अतः किसी की संपत्ति को छीनना व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन है। इन दावों को देखते हुए 1976 में एक महत्वपूर्ण संशोधन, चौवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से मौलिक अधिकारों की सूची से संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। शिक्षा का अधिकार। जैसा कि हमने पहले देखा था, संविधान के नीति निर्देशक तत्वों में 14 वर्ष की आयु तक सभी बच्चों को निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराना शामिल था। लेकिन स्वतंत्रता के 70 साल होने पर भी हम सभी बच्चों को निशुल्क तथा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध नहीं करा पाए। उन्नीस सौ तिरानवे में एक महत्वपूर्ण फैसले के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय ने 14 वर्ष तक की आयु तक निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा को एक मौलिक अधिकार माना। न्यायालय का कहना था कि जीने का मौलिक अधिकार सार्थक तभी होगा जब लोगों को उचित शिक्षा मिले। इस फैसले को देखते हुए संसद ने 2002 में छियासीवें संविधान संशोधन के माध्यम से 6 से 14 वर्ष तक की आयु तक के सभी बच्चों को निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा को मौलिक अधिकारों की सूची में शामिल किया। अब देश के प्रत्येक बच्चे को 6 से 14 वर्ष के बीच स्कूल में नियमित रूप से शिक्षित करना राज्य का दायित्व बन गया। इन उदाहरणों से स्पष्ट होगा कि किस तरह हमारे संविधान में समाज में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए प्रावधान किया गया है। 13.3 संविधान का विकसित होता हुआ स्वरूप। भारत का संविधान लगातार नया स्वरूप ले रहा है। इससे जुड़े कुछ उदाहरण हमने अब तक देखे, जैसे शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार का दर्जा मिला, संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों से हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया गया, संविधान में बदलाव को संविधान संशोधन कहते हैं। संविधान में संशोधन संसद के द्वारा किए जाते हैं। संविधान के विकसित होते हुए स्वरूप को हम निम्नांकित उदाहरणों के माध्यम से और स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं। 1976 में संविधान में कई बदलाव किए गए। प्रस्तावना में समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़े गए। समाजवादी शब्द को जोड़कर यह स्पष्ट किया गया कि सरकार भारत के लोगों की समानता के लिए प्रयास करती रहेगी। पंथ निरपेक्षता शब्द को जोड़कर स्पष्ट कर दिया गया कि राज्य धर्म के आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव न करते हुए प्रत्येक व्यक्ति के साथ एक नागरिक के रूप में व्यवहार करेगा। हालाँकि पहले भी शासन में इन मूल्यों को शामिल किया गया था। 1976 के संशोधन में इसे संविधान में स्थान दे दिया गया। इसी प्रकार संविधान में राज्य द्वारा निःशुल्क कानूनी सहायता की व्यवस्था भी की गई। समाज के आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग जो न्यायालय तक नहीं जा पाते थे, वे आज इसी बदलाव के कारण न्याय के हकदार हो गए हैं, क्योंकि उन्हें निःशुल्क कानूनी सहायता उपलब्ध करवाने की ज़िम्मेदारी अब सरकार ने ले ली है। इसी प्रकार मजदूरों को शोषण मुक्त करने और सामाजिक न्याय प्रदान करने के लिए कारखानों के प्रबंधन में मजदूरों की भागीदारी सुनिश्चित करने की दिशा में एक क्रांतिकारी कदम रहा है। इसी प्रकार उन्नीस में संविधान में एक और बदलाव किया गया। अब तक संविधान में शक्तियों का वितरण केंद्र और राज्यों के स्तरों पर था। तिहत्तरवें व चौहत्तरवें संशोधन द्वारा शक्तियों के वितरण के तीसरे स्तर की व्यवस्था की गई। ग्रामीण स्थानीय शासन के लिए पंचायती राज व्यवस्था और शहरी स्थानीय शासन के लिए शहरी निकायों की व्यवस्था की गई। इनके बारे में हम विस्तार से पिछली कक्षाओं में पढ़कर आए हैं। इस परिवर्तन के परिणाम स्वरूप अब प्रत्येक गाँव और शहर में लोगों की भागीदारी शासन में बढ़ गई है। समाज के विभिन्न वर्गों, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिलाओं को इन संस्थानों में आरक्षण के माध्यम से आगे आने का अवसर भी इसी बदलाव से बढ़ा है। अतः यह कहा जा सकता है कि भारत के संविधान का स्वरूप विकसित हो रहा है। किसी भी समाज की दशा और दिशा का निर्धारक उसका संविधान होता है। विशेष रूप से लोकतांत्रिक समाजों में संविधान की भूमिका और भी महत्वपूर्ण हो जाती है। जैसा कि हमने पढ़ा कि संविधान के बनने के बाद से आज तक संविधान में कई बदलाव हुए।
हमने पिछले अध्याय में प्रस्तावना में पढ़ा था कि हमारे संविधान ने किस प्रकार समाज की रचना का उद्देश्य रखा है। संविधान में हुए बदलाव इन्हीं उद्देश्यों की तरफ़ बढ़ने के लिए किए गए हैं। साथ ही समाज की बदलती ज़रूरतों के लिए भी संविधान में बदलाव की ज़रूरत पड़ती है। जैसे उन्नीस सौ नवासी में मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई, लेकिन न्यायपूर्ण, समतायुक्त समाज की रचना के लिए सभी नागरिकों को एक सक्रिय नागरिक के रूप में अपना योगदान देना होगा।
न्यायपालिका किसी भी देश की लोकतंत्री शासन व्यवस्था या उस देश की संसदीय व्यवस्था के सफल संचालन में न्यायपालिका की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। आखिर न्यायपालिका की आवश्यकता क्यों पड़ी? शासन के जब अंगों की बात होती है तो शासन के तीन अंग होते हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। सामान्य अगर भाषा में हम समझे तो व्यवस्थापिका जो कानून बनाती है, कार्यपालिका जो कानूनों को लागू करती है और न्यायपालिका जो उन कानूनों की व्याख्या करती है या उसको निरीक्षण करती है, जांच करती है, उसे संरक्षण का कार्य करती है। न्यायपालिका मानव के अधिकारों का संरक्षण करती है, अर्थात मानव अधिकारों के उल्लंघन होने की स्थिति में हम न्यायपालिका के शरण में जा सकते हैं। इसी प्रकार से व्यवस्थापिका जो भी कानून बनाती है, व्यवस्थापिका अर्थात संसद, संसद जो भी कानून बनाती है उसका न्यायालय द्वारा उल्लेख किया जाता है, न्यायालय उस पर नियंत्रण करती है, जांच करती है कि संसद ने जो कानून बनाया है वो सही है कि नहीं है। एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि शक्ति का विकेंद्रीकरण है ये, कि अगर संसद कोई कानून बनाया है तो उस कानून को न्यायपालिका परख सकती है और न्यायपालिका कोई निर्णय दिया है तो उसे संसद भी परख सकता है। इस प्रकार से भारत में शक्ति का विकेंद्रीकरण देखने को हमें मिलता है। इसी प्रकार से अगर सरकार और जनता के बीच कोई विवाद है तो इसका भी निपटारा जो है न्यायपालिका करती है। भारत में अगर हम देखते हैं तो न्यायपालिका की चार श्रेणियां हैं। पूरे देश के लिए जो सबसे बड़ा न्याय न्यायिक व्यवस्था है उसे कहते हैं सर्वोच्च न्यायालय, जो दिल्ली में स्थापित है। इसी प्रकार से प्रत्येक राज्य या एक से अधिक राज्यों के लिए उच्च न्यायालय होती है। एक से अधिक राज्य का तात्पर्य है कि जैसे पंजाब और हरियाणा के लिए एक से, एक ही उच्च न्यायालय है चंडीगढ़ में। इसी प्रकार से प्रत्येक जिलों में जिले न्या, जिला न्यायालय होता है, जिन्हें जिला अदालतें कहा जाती है, और उन जिला न्यायालयों के अधीनस्थ अधीनस्थ न्यायालय होता है जो छोटे-छोटे क्षेत्रों में बटा होता है। तो इस प्रकार से भारत में चार स्तर पर न्यायपालिका की व्यवस्था की गई है।
अब बात करते हैं हम सर्वोच्च न्यायालय की। तो सर्वोच्च न्यायालय की आवश्यकता अगर क्यों पड़ी होगी पूरे देश के लिए, प्रश्न आपके मन में आ सकता है। तो सर्वोच्च न्यायालय पूरे देश के लिए है, वो किसी एक राज्य के लिए है, नहीं है। उच्च न्यायालय में क्या हो रहा है? उच्च न्यायालय में राज्य की जो प्रकरण है उनका निपटारा किया जाता है, लेकिन जब दो राज्यों के बीच प्रकरण होगा तो उसको कौन सुनेगा? तो इसके लिए हम सर्वोच्च न्यायालय के पास जाएंगे। इसी प्रकार से मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की व्यवस्था की गई है। अगर दो राष्ट्रों के बीच में कोई विवाद होता है तो उसके लिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की व्यवस्था की गई है। तो आज हम बात करते हैं सर्वोच्च न्यायालय की। भारत का सर्वोच्च न्यायालय नई दिल्ली में स्थित है, देश की राजधानी है, और इस सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना जो है ब्रिटिश काल में हुई थी उन्नीस सौ सैंतीस में। उसके बाद जब भारत आज़ाद हुआ, भारत का संविधान हुआ, तो उस संविधान के अनुरूप उस सर्वोच्च न्यायालय को 28 जनवरी 1950 को पुनर्गठित किया गया। जैसे कि आप जानते हैं कि 26 जनवरी 1950 को देश का संविधान लागू हुआ और उस संविधान के अनुसार फिर दो दिन बाद हमने सर्वोच्च न्यायालय को फिर से परिभाषित किया। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124 से लेकर एक तक सर्वोच्च न्यायालय के निर्माण, कार्य, न्यायाधीशों की नियुक्ति, उनके अधिकार क्षेत्र, उन पर पदच्युति, महाअभियोग, सारी बातों का उल्लेख जो है इस अनुच्छेदों में किया गया है। अब देखते हैं कि कोई सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय अर्थात सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट का गठन कैसे होता है। तो सुप्रीम कोर्ट में हाल फिलहाल अधिकतम न्यायाधीशों की संख्या 34 है, लेकिन फिलहाल अभी सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या 31 है। एक मुख्य निर्वा मुख्य न्यायाधीश और 30 अन्य न्यायाधीश उनके सहयोग के लिए कार्य करती है। इस तरीके से 31 न्यायाधीशों के साथ सर्वोच्च न्यायालय जो है कार्य कर रही है। इसके बाद इनकी नियुक्ति इनकी नियुक्ति तो राष्ट्रपति करता है, लेकिन इनकी नियुक्ति की अपनी एक प्रक्रिया है। इसके लिए एक कॉलेजियम सिस्टम बना हुआ है। इस कॉलेजियम सिस्टम में न्याय, मुख्य न्यायाधीश और चार अन्य न्यायाधीशों की एक समिति होती है जो न्यायाधीश जो लोग बनते हैं उनको वो परखते हैं कि वो न्यायाधीश बनने के योग्य है कि नहीं है। कॉलेजियम सिस्टम के माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की प्रक्रिया पूर्ण की जाती है, लेकिन जिला न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति जो है राज्य प्रशासनिक सेवा के आधार पर किया जाता है, तो उसकी प्रक्रिया अलग है। तो इस प्रकार से कॉलेजियम सिस्टम के माध्यम से जब न्यायाधीशों की चयन होता है, उस चयन को सरकार के पास भेजा जाता है। सरकार की सिफारिशों के बाद राष्ट्रपति जो है न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। न्याय जो देश के मुख्य न्यायाधीश होते हैं, हाल फिलहाल में हमारे यहाँ डी वाई चंद्रचूड़ देश के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है। इसको राष्ट्रपति शपथ दिलाता है और मुख्य न्यायाधीश जो है अन्य न्यायाधीशों को शपथ दिलवाता है। इसी प्रकार से उच्च न्यायालयों की प्रक्रिया चलते रहती है। सर्वोच्च न्यायालय में जो व्यवस्थाएं हैं उसके तहत कोई भी न्यायाधीश जो पैंसठ वर्ष की आयु पूर्ण कर लेता है वह सेवानिवृत्त हो जाता है। सेवानिवृत्त होने के पहले भी अगर ऐसा माना जाता है, ऐसा देख ऐसा देखने को मिला कि न्यायाधीश द्वारा किसी भी प्रकार का कदाचार या असंवैधानिक कार्य किया है तो उसको महाभियोग के माध्यम से भी हटाया जा सकता है। इस महाभियोग के लिए संसद के दोनों सदनों में, लोकसभा में 100 सांसद और राज्यसभा में 50 सांसदों की स्वीकृति जरूरी है। ऐस इतने सांसदों की स्वीकृति के बाद महाभियोग पटल पर रखा जाता है और उस पर जो है चर्चाएं होती है और अगर वो प्रस्ताव पास हो गया तो उस न्यायाधीश को पद से हटाया जा सकता है। गैर गौर करने वाली बात यह है कि अभी तक भारत में किसी भी न्यायाधीश को इस तरीके से महाभियोग से माध्यम से हटाने की आवश्यकता नहीं पड़ी है। ऐसी कोई परिस्थिति आई तो स्वयं न्यायाधीश या तो सेवा अपने पद को त्याग दिए या तो वो समय से पहले जो है रिटायरमेंट ले लेते हैं। इस तरीके से व्यवस्थाएं हैं और ये अच्छी प्रक्रिया है कि किसी भी ऐसी जो इस प्रकार की जो प्रक्रिया होती है, महाभियोग एक लंबी प्रक्रिया है जिससे प्रतिष्ठा और मान सम्मान भी जुड़ी होती है, तो ऐसी व्यवस्था की आवश्यकता हमको अभी तक नहीं पड़ी। लेकिन संविधान ने इन्हें भी हटाने की व्यवस्था रखी है। ध्यान रहेंगे कि हर पद के साथ एक लिमिटेशन जुड़ा हुआ है कि भाई आप इसके दायरे जाएंगे बाहर तो आपके साथ कार्रवाई की जा सकती है। तो भारत में जैसे हम कहते हैं ना, भारत में किसका शासन है, तो भारत में कई बार आपको लगता होगा कि प्रधानमंत्री का शासन है, कि राज्यों में मुख्यमंत्री या राष्ट्रपति, राज्यपाल, ऐसा नहीं है। भारत में कानून का शासन है, अर्थात भारत जो है कानून के आधार पर चलता है और वो कानून कहाँ निहित है, वो भारत की संप्रभुता संविधान में निहित है। इस संविधान के बारे में हमने विस्तार से चर्चा किया है और संविधान के आधार पर ही अलग अलग पदों पर अलग अलग लोगों की नियुक्ति होती है और जो लोग इस पद को धारण करते हैं वो उस संविधान की शपथ लेते हैं, संवैधानिक व्यवस्था का कार्य का शपथ लेते हैं। इस प्रकार से प्रत्येक व्यक्ति संविधान के बने हुए नियमों से बंधे हुए हैं। उस संविधान की तरफ जाते हैं तो ऐसे कार्यों को असंवैधानिक कहा जाता है और उन पर कार्य कार्रवाई की जा सकती है। अब प्रश्न उठता है कि सर्वोच्च न्यायालय कि न्यायाधीश के लिए किसको हम बना सकते हैं? ऐसी कोई मापदंड तो होगा कि कोई व्यक्ति सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश कब बन सकता है। तो कुछ पैमाने हैं। एक सबसे पहले तो यह है कि वो भारत का नागरिक हो, दूसरा वो विधिवेत्ता हो, भाई लगे कि हाँ भाई इसके विधि का ज्ञान है। तीसरा वो दो या दो से अधिक राज्यों के उच्च न्यायालयों में लगातार पाँच वर्ष तक न्यायाधीश की भूमिका में कार्य किया हो। चौथा, वो लगातार किसी उच्च न्यायालय में दस वर्ष तक अधिवक्ता के पद पर कार्य किया हो। अर्थात ऐसा व्यक्ति जो इन चार मापदंडों में खरा उतरेगा, जिसे कॉलोनिज्म सिस्टम समझता है कि हाँ भाई ये व्यक्ति न्यायाधीश की भूमिका में बहुत अच्छा काम कर सकता है, ऐसे लोगों को सरकार की स्वीकृति के बाद राष्ट्रपति के द्वारा मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया जाता है और उन न्यायाधीशों के बीच में वरिष्ठता क्रम के आधार पर जो सबसे वरिष्ठ होगा उसे मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य करने का अवसर प्रदान किया जा सकता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय जो है पूरी तरीके से न्यायिक व्याख्या की काम करता है, न्यायिक व्याख्या का काम करता है, न्यायिक पुनरावलोकन का काम करता है। अगर किसी उच्च न्यायालय के द्वारा कोई ऐसा निर्णय दिया है जो विसंगतिपूर्ण है, जिसे उचित नहीं कहा जा सकता, तो ऐसी निर्णयों को सर्वोच्च न्यायालय जो है अपने समक्ष प्रस्तुत कर सकता है और उस पर पुनः ही व्याख्या की जा सकती है। सरकार को नियंत्रित करने का काम भी न्यायपालिका करती है। हाल फिलहाल में हम देखते हैं तो मणिपुर में जो घटना घटी उसमें सर्वोच्च न्यायालय।